Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक यूनिक से snacks की रेसिपी। एक बार अगर आपने इस snacks को बनाना सीख लिया तो आपको कैफ़े और डोमिनोज़ का snacks बिल्कुल भी इसके आगे फीका लगेगा। इस snacks को हमने सिर्फ और सिर्फ दो Ingredients के साथ बनाकर तैयार किया है। इसका टेस्ट इतना अमेजिंग है, अगर आपने इसे एक बार बना लिया तो घर वाले आपको इसे बार बार बनाने के लिए कहेंगे। तो चलिए फटाफट से अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। तो यहाँ ले रही हूँ मैं सबसे पहले एक कप poha. यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ वाला poha लिया है, आप चाहो तो मोटा या पतला कोई भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसे मिक्सर के जार में डाल दिया है। अब हम इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। बिल्कुल महीन सा हमें इसका पाउडर बनाकर तैयार करना है। तो यहाँ देखिए बस इसी तरह का इसका पाउडर होना चाहिए। तो यहाँ पर मैं ले लेती हूँ इसे ट्रांसफ़र कर कर एक बाउल के अंदर और इसे रख देंगे हम साइड में। यहाँ पर ले लेते हैं हम दो आलू। तो यहाँ पर मैंने उबले हुए दो आलू ले लिए मीडियम साइज़ के। इसे हम अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो इसे ग्रेटर से ग्रेट भी कर सकते हो। तो यहाँ पर हमारे आलू भी अच्छे से मैश होकर तैयार हैं। तो अब हम फटाफट से इसके अंदर डाल लेते हैं कुछ Ingredients. आप कहेंगे कि आपने तो कहा था कि दो Ingredients के साथ बनाएंगे, तो हाँ, हमने तो सिर्फ दो Ingredients के साथ ही इसे बनाया है। कोई भी snacks की रेसिपी हो, नमक और मिर्च के बगैर तो अधूरी होती है। यहाँ पर मैंने one tablespoon red chilli flakes डाला है। आप चाहो तो उसकी जगह पर अदरक हरी मिर्ची की पेस्ट भी डाल सकते हो। यहाँ पर मैंने आधा टीस्पून नमक डाल दिया है और अब हम इसके अंदर डाल देंगे पोहे का जो हमने पाउडर बनाकर रखा था। इसे थोड़ा सा टेम्पटिंग बनाने के लिए हम इसके अंदर डालेंगे हरा धनिया फाइनली चॉप कर कर। यहाँ पर मैंने वन फोर्थ कप हरा धनिया ले लिया है। अब हम इसे अच्छे से हाथों से मिक्स कर लेंगे। आलू में अगर मॉइस्चर अच्छा हो तो आपका डो बहुत ही आसानी से बन जाएगा। अगर आपके आलू में मॉइस्चर ना हो तो आप इसके अंदर दो से तीन टेबलस्पून पानी भी ऐड कर सकते हो। यहाँ आपको ये देखना है कि आपका डो कितना सॉफ्ट बन रहा है। अगर आपका डो सॉफ्ट नहीं बन रहा है तो आप उसके अंदर थोड़ा पानी ऐड कर दीजिए। यहाँ पर मेरे आलू में मॉइस्चर अच्छा है तो मुझे पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी। तो ये देखिए बहुत ही परफेक्ट कंसिस्टेंसी का हमारा डो बन चुका है। इस तरह से इसके बॉल्स बन रहे हैं, मतलब बहुत ही परफेक्ट हमारा डो बन चुका है। सबसे पहले हम यहाँ पर पैन के अंदर ऑयल को गरम चढ़ा देंगे। जब तक ऑयल गरम होता है हम बना लेते हैं इस डो से फ़िंगर्स। तो यहाँ पर मैंने एक पोर्शन डो का ले लिया है नींबू के साइज़ की उतना, और इसको हम इस तरह से लंबा बेल लेंगे। हाथों से इसे प्रेस करते हुए लंबा शेप दे देंगे। यहाँ पर देखिए हमने इस तरह से इसके फ़िंगर्स बना लिए हैं। तो यहाँ पर ये एक फिंगर बनकर तैयार है। तो इसे हम रख देंगे साइड में और इसी तरह हम बाकी सभी को भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ देखिए इस तरह से हमने सभी फिंगर्स को बनाकर तैयार कर लिया है।
एक ख़ास बात और है इसकी कि अगर आप इसे स्टोर करना चाहते हो तो इसे एयर टाइट कंटेनर में पैक कर कर फ्रीज़र के अंदर रख दीजिए। एक महीने तक भी आप इसे स्टोर कर सकते हैं। जब भी आपको बनाना हो फ्रीज़र से निकाल कर इसे गर्मा गर्म ऑयल के साथ फ्राई कीजिए। यहाँ पर हमारा ऑयल भी अच्छे से गर्म हो चुका है तो अब हम एक एक कर कर सारे फिंगर्स को इसके अंदर डाल देंगे और अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम इसे फ्राई करेंगे। याद रखिए, फ्लेम को हमें बिल्कुल लो रखना है। पहले हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया था, फिर हमने फ्लेम को लो कर कर इसके अंदर सारे फिंगर्स डाले हैं। गर्मा गर्म तेल के अंदर आप डायरेक्टली फिंगर्स डालेंगे तो वो फट सकते हैं या फिर जल भी सकते हैं। इस तरह से अगर आपने पहले तेल को गर्म कर लिया और फिर गैस को स्लो कर कर इसे फ्राई करेंगे तो ये अंदर से भी बहुत क्रिस्पी बनेंगे। अच्छे से इसे चलाते हुए फ्राई कीजिए और जब भी आप इसे फ्राई करते हैं तो आप इसे पैन में ही फ्राई कीजिए। अगर आपने इसे कढ़ाई में फ्राई किया तो ये मुड़कर टेढ़े भी हो सकते हैं, इसलिए मैं प्रेफर करती हूँ हरदम इसे पैन में फ्राई करना। तो यहाँ देखिए बहुत ही अच्छे से गोल्डन हो चुके हैं हमारे सारे फिंगर्स। तो अब हम इसे निकाल लेंगे ऑयल से और ले लेते हैं हम इसे एक टिश्यू पेपर के ऊपर। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट हाँ इसे कलर आया है, बहुत ही परफेक्ट हमारे फिंगर्स बनकर तैयार हैं। तो इसी तरह से हम बाकी बचे हुए बैच को भी तैयार कर लेंगे फ्राई कर कर। तो यहाँ पर मैंने एक एक कर कर सारे फिंगर्स डाल दिए ऑयल के अंदर और इसे भी हम अच्छे से गोल्डन होने देंगे। ये कैफ़े स्टाइल snacks आपको बहुत पसंद आएगा। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कर कर देखिए। एक बार अगर आपने इसे बना लिया तो आपको बार बार बनाने का मन करेगा। तो यहाँ पर देखिए हमारा सेकंड वाला बैच भी बनकर तैयार है। तो फटाफट से हम ले लेते हैं इसे एक प्लेट के अंदर। तो यहाँ देखिए मैं इसे आपको तोड़कर बताती हूँ। तोड़ने से ही आपको पता चलता होगा कि अंदर से ये कितने क्रिस्पी बने हैं और खाने में इतने ही ये लाजवाब बनते हैं। ये aloo poha fingers दिखने में जितने टेम्पटिंग और यम्मी लग रहे हैं, बनाने में उतने ही आसान है। आपने देखा ना कैसे हमने मिनटों में इसे बनाकर तैयार कर लिया। तो कैसी लगी आपको हमारी ये aloo poha fingers की रेसिपी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक नए रेसिपी के साथ। Thank you so much.